नमस्ते फ्रीटी के रसवय मापका बहुत-बहुत स्वागत है आज हम बनाएंगे डाल पीठी यह बहुत परंगपनी Western के दादी इनीन बना अनिमा बना करती है और यह बहुत टेस्टी होता है बहुत अच्छा लगता है तो चलिए हम बनाना स्टार्त करते हैं यह हमारा एक कप डाल है यह तूर डाल है तो इसको हम अच्छे से धो लेंगे दो-तिन पानी देखिए हमने धो लिया अब हम एक कुकर लेंगे और उसमें डाल देंगे यह धोली हुई दाल और उसके बाद हम इसमें आधा लिटर पानी डालेंगे 500 एमेल फिर अब हम इसमें नमक डाल और हल्दी डालेंगे आधा आधा चमच दोनों डालेंगे और कुकर कर ढखन लगाएंगे और गैस पे एक शीटी आने तक पकाएंगे तो चलिए अब हम तब तक आटा लगा लेते हैं उसका यह हमारा तीन कप आटा है हमने इसको अच्छे से छान लिया है और यह गेहू का आथों से बढ़िया से मसल लेंगे अच्छा मोय हम इसमें मसलते हुए लगा लेंगे और इसमें ऑईल डालना बहुत ज़रूरी है क्योंकि इससे सौफ्ट बनेगा आपका तो देखिए हमारा लग गया अब हम थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए इसका थोड़ा के लिए रेश्ट पर अब हमारा 10 मिनट हो गया यह हमारा आटा सेट हो चुका है थोड़ा सा मनुश्कों और मसल लेंगे देखिए हमने मसल लिया अब हम चलते हैं डाल पीठी बना लेंगे ऐसे थोड़ा सा आटा लेंगे छोटे निवू कह आकार के लेंगे और ऐसे गुल बनाएंगे और फिर हाथों से ऐसे दबाती हुए चप्टा करेंगे और फिर हम ऐसे अंगुली से बढ़ा लेंगे और आप इसको चाहे तो बेल भी सकते हैं बड़ा रोटी बेल के और उसको कटोरी या ग्लास से काट के बना सकते हैं और देखिए ऐसे तीन अंगुली ऐसे ल ऐसे दोनह यह अंगुली से ऐसे दबाएंगे तो देखिए इसमे चार पत्ती हो गई तो ऐसे ही हम बना लेंगे सारा देखिए यह हमने बना लिया अब हम चलते हैं डाल का देखिए यह दाल हमारी घूंकी है एक ही सीटि में हमारी दाल अच्छे से घुल मेरे देंगे मेरे नहीं इसमें 500 हम इसमें 500 अधा लीटर मेरे अभार माजलागी 3-3.5 मिनट हमें उबलने में लगा है थोड़ा सा हम चलाएंगे इसको और अब हम ये डाल की दुलान डाल देंगे इसमें तरह हम एक करके डाल देंगे और पहले एक थाली के डालेंगे आधा उसके बाद हम थोड़ा सा चलाएंगे इसको ध्यान से चलाएंगे नहीं तो तु बट जाता है और फिर हम दूसरा वाला भी डालेंगे तो सारा हम ऐसे ही डालेंगे और एक साथ नहीं डालेंगे क्योंकि एक सट डालेंगे तो चिपक जाएगा और आपका ये डाल की दुलान तूटने भी लगती है तो इसलिए हम आधा-धा करके डालते हैं अब हम इसमें 100 ml और पानी डालेंगे क्योंकि हमें कम लग रहा है और इसको डूबना भी बहुत ज़रूरी है डूबेगा तो अच्छे से पकेगा डाल देंगे डाल के चलाएंगे और अब हम इसमें नमक डालेंगे नमक ध्यान से डालेंगे क्योंकि हमने डाल में भी नमक डाला था और अब हम इसको ढह covered पकाएंगे हम करिब तेन मिनट तक पका लेंगे जीए अब हम धकन भाटाएंएंगे फिर छा लेंगे देखिए यह उपर आ चुगा है पकने का मेन यह है कि उपक जाता है तो ऊपर आजाता है सारा दाल धूकला उपर आ गया है फिर हम वापस से दो मिनट पकाएंगे ढगके देखिए पहले से दाल गाड़ी हो गई है अब हमारी दाल की दुलहन रेडी हो गई हमें इसको पकाने में पूरा टोटाल ग्यारा से बारा मिनट लगे हैं और अब हम गैस को बन करेंगे और तड़का लगा लें दालेंगे और ये तीम ड्हू आलेंगे 8-10 कड़ी प।त डालनेंगे और एक कटिछ पत्ता डालेंगे और ये तीन सुखी लाइल नेंच है इसको दोड़ीद नकरेंगे जकुँर वापस से हो फिस नान है जिसा बिइस ने देखिए बहुत अच्छा बना हुआ है अब हम सर्व कर लेंगे अब यह हमारी दाल की दुलहन दाल पिठी तयार है तो देखिए कितनी सुंदर लग रहे हैं बहुत टेश्टी बनी हुई है हमने इसको अचार सलाद भूनी हुई हरी मिर्च दही चटनी के साथ हमने सर्व किय यह हमारी तरफ की फेमस और पारंपरिक डिस है और बहुत ही टेश्टी डिस है तो आप ज़रूर बनाएं अब हम इसको काट के दिखाएंगे देखिए इसमें एकदम अंदर तक डाल गया हुआ है और देखने में जितनी यह सिंपल डिस है उतने है खाने में बहुत ही अब कि?